हेलो प्यारे साथियों, नमस्कार। मैं Ashish Kumar आपके अपने प्यारे से YouTube channel sunrise coaching centre में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, आज आप लोग के बीच साइंस विज्ञान का एक टॉपिक लेके आया हूं जो मात्रक यूनिट का है। और इससे मैं पहले दो वीडियो बना दिए थे, उसमें विज्ञान का परिचय और राशि, सदिश राशि, अदिश राशि के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूं। तो और आज आप लोगों के बीच में मैं मात्रक लेके आया हूं। साथियों, अगर आप हमारे चैनल पे अभी नए व्यूवर हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। ये जो वीडियो है वो सभी स्टूडेंट के लिए फ़ायदेमंद है जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या फिर जो नाइन्थ टेंथ में पढ़ रहे हैं उनके लिए भी, और जो मैट्रिक के बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। तो देखिए, वीडियो को शुरू से अंत तक देखें और मैं आपको बताता हूँ, आज पढ़ाऊँगा SI पद्धति, SI पद्धति। देखिए साथियों, अब आपका अंतर्राष्ट्रीय पद्धति है, जो अंतर्राष्ट्रीय पद्धति है जिसको बोलते हैं सिस्टम इंटरनेशनल, जिसको SI UNIT बोलते हैं, जो विज्ञान में हम किसी चीज़ को मापने के लिए एक मात्रक, एक इकाई का प्रयोग करते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, मात्रक पद्धति कहते हैं। तो मात्रक पद्धति में हमने बताए थे कि मात्रक पद्धति जो है हमारे विज्ञान में वो चार प्रकार के हैं, जिसमें से कि आपका एक है जो कि कौन है, SI UNIT, जो बहुत ही प्रचलित और अच्छा मात्रक के रूप में इसे माना जाता है। तो देखिए, कह रहा कि अंतर्राष्ट्रीय मात्रक, अब इसमें कह रहा है कि सन 1960 ईस्वी में अंतर्राष्ट्रीय माप तौल के अधिवेशन में SI को स्वीकार किया गया। कह रहा है कि जब 1960 के अधिवेशन हुआ था, अंतर्राष्ट्रीय माप तौल अधिवेशन हुआ था, उसमें है जो कि SI UNIT को स्वीकार किया गया था कि विज्ञान में मात्रक का रूप धारण करेंगे। अब कह रहा है कि ये वास्तव में एमकेएस पद्धति का संशोधित एवं परिवर्धित रूप है। ये जो मात्रक है, जो चार पद्धतियां हैं, उसमें एक एमकेएस पद्धति था, उसी का संशोधित रूप है जो कि आपका किस में आया है, SI मात्रक में आया है। अब कहा गया कि आजकल इसी पद्धति का ज़्यादा प्रयोग हो रहा है, जो ये पद्धति है उसी का जो कि सबसे ज़्यादा हम लोग क्या करते हैं, उपयोग कर रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं।
और करा कि इस पद्धति कौन से जो SI UNIT है उस पद्धति में सात मूल मात्रक हैं और दो संपूरक मात्रक है। सात मूल मात्रक है और दो संपूरक मात्रक है। तो अब आप समझ गए होंगे कि SI UNIT जो है, SI मात्रक अंतर्राष्ट्रीय पद्धति है, वो क्या है। तो बताए थे कि अंतर्राष्ट्रीय माप तौल पद्धति 1960 ईस्वी में इसे क्या किया गया था, SI को स्वीकार किया गया था माप तौल के यूनिट में। और ये जो है एम के एस पद्धति का संशोधित रूप है, एम के एस पद्धति का ही परिवर्धित रूप बना है जो आपका किस क्या है, SI मात्रक है। इसमें SI मात्रक में सात मूल मात्रक हैं और दो संपूरक मात्रक हैं। तो अब इतना में आपको SI पद्धति में समझने में कोई दिक्कत नहीं होगा। तो चलिए मैं आपको अब ये लेके चलता हूँ, मूल मात्रक सातों कौन-कौन हैं और उसका इकाई क्या है और सिंबल क्या है। तो देखिए सबसे पहले आपका है लंबाई। लंबाई जो है लेंथ, उसका SI मात्रक या इकाई यूनिट जिसको कह सकते हैं मीटर है, मीटर। और इसका प्रतीक जो सिंबल है जिसको हम दर्शाते हैं, क्योंकि देखिए हर बार हम इसे बड़ा रूप में लिख नहीं सकते हैं, इसलिए हमको एक सिंबल किसी चीज़ का पहचान दिया जाता है। उस तरह से हम लोग क्या किए हैं, पहचान दिए हैं। जो SI पद्धति में वो स्मॉल एम है, मीटर। दूसरा आपका है द्रव्यमान, जिसको मास बोलते हैं, उसका मात्रक है किलोग्राम, जिसको हम लोग सिंबल में क्या किए हैं, केजी से डिनोट किए हैं। अब तीसरा आपका है समय, टाइम, जिसको हम सेकंड में मापते हैं, यूनिट इसका क्या है, सेकंड है, जिसको स्मॉल एस के द्वारा सूचित करते हैं। चलो अब देखिए चौथा आपका है विद्युत धारा, इलेक्ट्रिक करेंट, जिसको हम क्या करते हैं, एम्पियर से सूचित। एम्पियर इसका क्या है आपका SI मात्रक है, जिसको हम क्या करते हैं, कैपिटल ए से सूचित करते हैं। जहां भी कैपिटल ए दिख जाए तो आप समझ जाइएगा कि इसका है एम्पियर है। अब पांचवा आपका है ताप, टेम्परेचर। तो ताप को हम केल्विन से दर्शाते हैं, केल्विन उसका मात्रक है, जिसको हम कैपिटल के से दर्शाते हैं, जिसका सिंबल कैपिटल के है। अब छठा आपका है ज्योति तीव्रता, लुमिनस इंटरसिटी, इंटर, जिसको हम लोग क्या करते हैं, उसका मात्रक है, यूनिट है कैंडेला, कैंडेला, जिसे स्मॉल सी डी से सूचित करते हैं।
और सातवां है पदार्थ की मात्रा, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, जिसका कहते हैं मोल। मोल इसको हम लोग स्मॉल एम ओ एल से सूचित करते हैं। तो ये जो सातों यूनिट है, सातों मात्रक भौतिक मूल मात्रक है, उसको मैं आपको बता दिए कि उसका है जी कि मात्रक पूछेगा या सिंबल पूछेगा, तो आप सभी का एक तरह से देख के आप बता सकते हैं। और यही सात मात्रक है जो आपको एग्जाम में ऑब्जेक्टिव के रूप में पूछ देगा। जैसे आपको पूछ देगा कि ताप का SI मात्रक क्या है, तो क्या बताना है, केल्विन बताना है। उसको किस से सूचित करते हैं, तो कैपिटल के से। अब पूछ देगा कि पदार्थ की मात्रा, तो क्या होगा, मोल, जिसको किससे कहते हैं, एम ओ एल से सूचित करते हैं। और इसके अलावा दो गो संपूरक मात्रक है, जिसको दो संपूरक मात्रक, एक समतल कोण है जिसको रेडियन SI मात्रक है, और दूसरा है ठोसीय कोण जिसको स्टेरेडियन कहते हैं। तो साथियों अब आपको इसमें किसी तरह का परेशानी नहीं होगा। तो आप जैसे ही आप एग्जाम में जाएंगे, आपका किसी चीज़ का मात्रक SI unit पूछे, तो अगर ये आप सात याद कर लेते हैं तो आपको एक नंबर कन्फर्म है। कोई भी पूछ सकता है, सात में से कोई पूछ सकता है। तो साथियों वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, और किसी तरह का परेशानी हो तो आप ज़रूर बताएं। और मिलते हैं इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में, जिसका टॉपिक अलग होगा, उस पर मैं आपको वीडियो लेकर आऊँगा। तब तक आप इसे पूरा कंठस्थ मतलब समझ के याद कर लीजिए, रटने की ज़रूरत नहीं है। आप समझ गए होंगे तो आपको याद हो जाएगा। तो साथियों अभी आप हमारे चैनल पर नए व्यूवर हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा आप और आपके दोस्त को फ़ायदा होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।